नमस्कार मैं हूँ पलवी सिंग आप देख रहे हैं मेरे साथ आरेया नियूज चनावी बिसात चनता आखिर किसके साथ जानेंगे पंजाब में आखिर क्या कुछ हाल चल रहा है मद्दान का लेकिन उससे पहले रुक करेंगे इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर की ओर सुबह नौ बज़े तक पंजाब विधान सबाच चनाव में 4.98 प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है बड़ी कबर इस वक्त की आपको बताते हैं लगातार सुबह आठ बज़े से पंजाब में वोटिंग चुरू की गई जिसमें अब तक यानि कि 9 बज़े तक जो है करीब 4.89 फीसदी वोटिंग की गई राजु सरकार में मंतरी पारगट सिंग ने भी जलंदर के मीठापूर में एक मतदान केंद्र में मतदान किया है आपको बता दें लगातार वोटिंग जारी है इस बीच भगवंत मान आमादमी पार्टी की तरफ से पंजाब मुख्य मंतरी का चेहरा जो की बनाए गए है उन्हें भी उन्होंने भी वोटिंग की है और इसके साथ साथ पंजाब में अब तक 9 बज़े तक की बता रहे हैं आपको कि 9 बज़े तक के जो आखडे सामने आए हैं उसके अनुसार पंजाब में सुभा 9 बज़े तक 4.98.60% किया जा चुका है और इस दौरान आमाधनी पार्टी की तरफ से भगवन्तमान ने मुहाली से मतदान किया है परगट सिंग ने भी जौरंदर के मीचापूर में मतदान किया है आपको बताते साथी उन्होंने लोगों से अपील की कहा कि हर नागरे को मतदान करना चाहिए इसकी वज़icamente पड़ी खबर आ रहे हैं सामने आपको रूबरू करवाते चलें कि आमादी पाची के नेता रागफ चड़ा की तरफ से यहां पर एक बड़ा खुला सक्या गया है पड़ी खबर इस वक्त की आपको पता दें रागफ चड़ा ने इवी एम को लेकर यहां पर सवाल कड़े कर रागफ चड़ा ने चुनाव आयोक से इवी एम खराब को लेकर शिकाय दर्च कर आई है जिसकी वज़से वोट जालने के लिए मतदाता इंतिजार कर रहे हैं आपको बदा दें आज यूपी में भी तीसर चरण का चुनाव है और पंजाब में भी चुनाव जारी है लेकि चुनाव आयोक से शिकाय दर्च करवाई कि दो जगह पर इवी एम मशीन खराब है जिसकी वज़से मतदाताओं को इंतिजार करना पड़ रहा है एक एहम दिन यहाँ पर पंजाब के लिए लेकिन इस दोरान भी इवी एम में खराबी का मामला सामने आया है रागफ चड़ कर दिये हैं और साथ ही उन्होंने चुनावायो का रुक किया कहा कि सुनार और शुकराना में इवी एम मशीन खराब हो गई है